हलो दोस्तों मैं हूं सुमिछ चोहान और स्वागत है आपका हमारी खाश पेशकर्स यूनिवर्सिटी स्पेशल में आज इस सिरीज के पाचवे एपिसोड में हम बात करेंगे जर्नलिजम यानि पत्रकारिता की पड़ाई के बारे में तो आईए शुरू करते हैं हालिया दिनों में करियर के लिहाद से मीडिया को एक बहतर इंडिस्ट्री माना गया है हाला कि मीडिया की चकाचोंद और एक चमतकारी छवी के कारण बहुत से लोग या तो सिर्फ एंकर बनना चाहते हैं या रिपोर्टर लेकिन मीडिया में सिर्फ एंकर और रिपोर्टर ही नहीं होते बलकि और भी बहुत सारे लोग होते हैं जिसे स्क्रिप्ट राइटर से लेकर कैमरा परसन तक, मल्टी मीडिया प्रोड्यूसर से लेकर assignment desk तक, radio announcer से लेकर अखबार का design ते करने वाले तक यहां तक कि अखबार बाटने वाले hawkers भी इस पूरी प्रिक्रिया का हमिस्सा होते हैं इसलिए हम इस वीडियो में मीडिया के व्यापक सवरूप को संक्षिप्त में समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि कैसे आप मीडिया की पढ़ाई कर सकते हैं सबसे पहले जानते हैं कि मीडिया कितनी तरह का होता है मोटे तोर पर मीडिया के पांच प्रकार होते हैं पहले नमबर पर है TV मीडिया यानी electronic मीडिया जिसे अब TV जनलिस्म के नाम से जानते हैं, दूसरे नमबर पर है रेडियो जैसे आकाश्वानी और तीसरे नमबर पर है web जनलिस्म जिसे digital मीडिया जैसे website news portals और news apps वगेरा आज के दिन देखे जाते हैं, चोथे नमबर पर है print म पाँचवे नमबर पर है फोटो जनलिजम इन पास्टरे की मीडिया में करियर बनाने के लिए कुछ स्पेशलाइज कोर्से होते हैं यानि आपको इनके लिए मीडिया की पढ़ाई करनी होगी लेकिन ग्रेजुएशन लेवल पर यानि की पत्रकारिता में सनातक की पढ़ाई के दोरान ही अमोमन इन सबी तरह की मीडिया के बारे में कोर्स के दोरान पढ़ाया जाता है पहले हम बात करते हैं पत्रकारिता में ग्रेजुएशन के और उसके बाद हम जानेंगे पत्रकारिता में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा और मास्टर्स प्रोग्रेम के बारे में पुरानी सिक्षा नीते के लिहाद से बारवी के बाद पत्रकारिता में ग्रेजुएशन यानि सनातक का कोर्स करने के लिए तीन साल की मेयाद है नई सिक्षा नीते में हलाकी से चार साल करने का प्रस्ताव है आप बारवी के बाद मीडिया की पढ़ाई के लिए BA with Journalism, Bachelor in Journalism, BA in Convergent Journalism, Bachelor in Journalism and Mass Communication जीसे BJMC कहते हैं, BA in Journalism and Communication Studies, BA in Script Writing, B.Sc. in Mass Communication, Journalism and Advertising, Bachelor in Media Science जैसे graduate courses में से कोई course चुन सकते हैं इन courses में आप movement TV, Media, Radio, Digital Media, Print Media और Photo Journalism के बारे में पढ़ाया जाता है यानि आप graduation के बाद किसी भी तरह के media में जा सकते हैं इसलिए आपको confused नहीं होना है, कि मुझे तो सिर्फ anchor बनना था तो BJMC के बाद बन पाऊंगा या बन पाऊंगी आप बिलकुल बन सकते हैं, इसमें कोई confusion की बात नहीं है चाहे आपने arts में पढ़ाई की हो, चाहे commerce में या फिर science side से 12 की परिक्षा पास की हो आप journalism की पढ़ाई कर सकते हैं ज्यादातर universities में बारवी के अंको के अधार पर ही admission लिया जाता है लेकिन कुछ संस्तान लिखित परिक्षा भी कराते हैं ये जानकारी आपको उस university की website पर मिल जाएगी जहां से आप पढ़ाई करना चाहते हैं अगर आपने journalism में bachelor's degree हासिल कर ली है तो अब आप media के किसी भी खास विशे में post graduate diploma कर सकते हैं या फिर आप mass communication में ही है में भी कर सकते हैं जैसे देश का नंबर वन media school, इंडियन institute of mass communication, Hindi journalism, English journalism, radio and television और advertising जैसे विशो में busy diploma कराता है अगर आपने पत्रकारिता में BA नहीं किये है यानि आप किसी और विशे में graduate हैं तो भी आप पत्रकारिता में PG diploma या master's कर सकते हैं इसके लिए जरूरी है कि graduation के दोरान आपने कम से कम 50 फिस्दी अंख आसिल किये हो admission के लिए लिखित परिक्षा और interview होता है जिसे पास करने के बाद आपको admission मिल जाता है अब जानते हैं कि आखित पत्रकारिता की ये पढ़ाई कहां से करे लिस्ट में पहले नंबर पर आता है Indian Institute of Mass Communication यानि IIMC यहां से आप graduation के बाद एक साल का PG diploma in journalism कर सकते हैं सूचना एवेंपरसारन मंत्राले के अधीन आने वाले IIMC का headquarter JNU campus दिली में है लेकिन IIMC की जम्मू, धिंकनाल, आईजोल, अमरावतियोर कोर्टायम में भी branch है आप अपनी सुविधा के इसाब से ही admission ले सकते हैं मैंने खुद दिली के IIMC से हिंदी पत्रगाईता में PG diploma किया था IIMC देश का सबसे प्रतेशित मीलिया संस्थान है और यहां से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और साथ ही एक बड़े संस्थान का नाम भी आपके करियर में मददगार साबित होता है मेरी राय है कि अगर मुमकिन है तो graduation के बाद आप IIMC से एक साल का PG diploma जरूर करें IIMC के अलावा पेज़े किद्वई Mass Communication Research Center योकी जामिया मिलिया इसलामिया उनिवर्सिटी के अधीन है जो दिली में है वहां से आप पत्रकारिता के पढ़ाई कर सकते हैं इसके अलावा पेशियन College of Journalism चेनने ही से पढ़ सकते हैं मांखनलाल चत्रवेदी उनिवर्सिटी भोपाल यहां से भी आप पढ़ाई कर सकते हैं और मांखनलाल चत्रवेदी उनिवर्सिटी का नोईडा में भी केंपस है लेडिश शिराम College of for Women ये भी दिली उनिवर्सिटी में है डेली College of Arts and Commerce यहां से भी आप इसमें पढ़ाई कर सकते हैं इसके अलावा Film and Television Institute of India यानी FTII ये पुने में हैं वहां से इस तरह के courses होते हैं Department of Journalism and Mass Communication BHU यानी वारानसी से भी यहां से भी आप पढ़ाई कर सकते हैं साथ ही Department of Communication Journalism पुने युनिवर्सिटी जो पुने की सावित्रिभाई फुले युनिवर्सिटी है वहां से भी आप पत्रकारिता की पढ़ाई कर सकते हैं Institute of Mass Communication Film and Television Studies ये कॉलकाता में इंस्टीट है यहां से भी आप पढ़ाई कर सकते हैं साथ ही Institute of Mass Communication and Media Technology कुरुक्षेत्रा युनिवर्सिटी हर्याना में वहां से भी आप पत्रकारिता की अलग-अलग कोर्सिस कर सकते हैं इसके अलावा गुरु जंबेश्वर युनिवर्सिटी आफ साइंस और टेकनलोजी ये बेहिसार हर्याना में हैं यहां साथ भी पत्रकारिता में ग्रेजुएशन, पीजी डिपलोमा और मास्टर्स की डिगरी कर सकते हैं ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको पूरे लिस्ट दी जा रही है उपर जो मैंने आपको युनिवर्सिटी और इंस्ट्यूशन के नाम बताए हैं वो ज्यादातर सरकारी संस्थान है लेकिन वहां से पत्रकारिता की पढ़ाई करना किसी प्राइवेट संस्थान से पढ़ने के बराबर ही है यहां जनलिजम की पढ़ाई के लिए काफी महंगी फीज ली जाती है जैसे IAMC में PG डिपलोमा कोर्स के लिए 50,000 रुपए से लेकर 1,60,000 रुपए तक चुकानी पढ़ सकते हैं वहीं LSR से BJMC के लिए करीब 60,000 रुपए की फीज देनी होगी FTII पुने में करीब 70,000 रुपए चुकाने होंगे तो जामिया से BJMC कोर्स के लिए करीब 90,000 रुपए की फीज चुकानी होगी कुरुशेतर युनिवर्सिटी में भी करीब 1,000 रुपए में पत्रकारिता की डिग्री मिलती है सिक्षा को लगजरी आइटम बना देने वाली सरकारों ने दरसल सरकारी संस्तानों में भी मीडिया जैसे प्रोफेशनल कोर्स के लिए भारी भर कमफिस लगा दी है अमिटी जैसे प्राइवेट संस्तानों में यही कोर्स करीब 10,000 रुपए में होगा इनी ज्यादातर सरकारी संस्तानों में होस्टल की सुविधा भी होती है लेकिन उसके लिए आपको ज्यादा पैसे अलग से चुकाने होंगे संस्तान की वेबसाइट से आप इस बारे में और ज्यादा जानकारी ले सकते हैं यहाँ आपको ये समझना होगा कि अभी तो सरकार चुनिंदा रास्टे संस्तानों की 20,000,000 रुपए बढ़ा रही है लेकिन आने वाले दिनों में तमाम कोर्सेज को इसी तरह महंगा कर दिया जाएगा ऐसा मत सोचिए क्योंकि आर्थिक तंगी को अपने सपनों के बीच में ना आने दे जब आप कोशिश करते हैं तो कई रास्ते निकल जाते हैं और इसी तरह का एक रास्ता है स्कोलर्शिप और फीस महाफी का उत्सिक्षा के लिए केंदर और राजे सरकारों की और से कई तरह की स्कोलर्शिप स्कीम चलाई जाती हैं जैसे मेरिट कम मीन स्कोलर्शिप और प्रोफेशनल और टेक्निकल कॉर्सेज ये माइनलिटी इसके लिए है इस तरह की तमाम स्कॉलर्शिप्स के बारे में आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद स्कॉलर्शिप की लिश्ट देखें और अपने काम की स्कीम के लिए अपलाई करें स्कॉलर्शिप्स के अलावा आप इन संस्थानों में फीस माफी के लिए भ्याविदन कर सकते हैं आर्थिक तोर पर कमजोर तबकों के लिए फीस माफी के भी सुविधा होती है इसलिए घबराएं नहीं बस कोशिश करें और अपने सपनों को पूरा ज़रूर करें पत्रकारिता में पढ़ाई के बाद कर्या की कई संभावने एक खुल जाती हैं जैसे आप किसी मीडिया संस्थान में रिपोर्टर बन सकते हैं टीवी में एंकर बन सकते हैं प्रोडूसर बन सकते हैं स्क्रिप्ट राइटर असाइमेंट डेस्क और पैनल प्रोडूसर की ज इंडियो जोकी बन सकते हैं, डिजिटल जनलिजम में भी अपार संभावना हैं, आप content creator से लेकर SEO और private companyों के PRों जैसे काम कर सकते हैं, camera person और video editor भी बन सकते हैं, photo पत्रकारिता कर सकते हैं, और अगर ये सब नहीं करना है तो फिर net JRF qualify करिए और academic field में अपनी काविलियत को साब मुझते हैं कि मीडिया में जाकर आप कोई क्रांती कर देंगे, तो मेरी गुजारिश है कि आप ऐसा सोचना बंद कर दीजिए, मीडिया भी बाकि उन तमाम industries की तरह हैं, जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ मुनाफ़ा कमाना है, ये खबरों का व्यापार है और व्यापारी अख गिरती जा रही है, उससे इस पेशे पर गंभीर सवाल भी खड़े हो गए हैं, भारतिया मीडिया घंगोर जाती वादी, मनुवादी और सत्ता की दलाली करने वाला फिल्ड है, ऐसे में अगर आप वंची तबके से आते हैं, तो इन संस्थानों में आपको टिके रहने के लिए बहुत मेंनत करनी पड़ेगी, तेकिन मेरा मानना है कि हम इन संस्थानों में जाना चाहिए, मन लगा कर काम करना चाहिए, जितना काम सीख सकते हैं, उतना सीखना चाहिए, एकदम प्रोफेशनल बनके, एकदम तरीके से, और फिर उसे अपने मन मताबिक इस्तमाल क करना चाहिए, उमीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, कोई सवाल है तो कमेंट में पूछिए, मैं जवाब दूँगा, बस एक गुजारिश है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचाइए, ताकि जरूरत मन चात्रों को कुछ मदद मिल सके, शुक्रिया साथ कि अगले वीडियो में मिलते हैं